हेलो दोस्तों, MOHIT TOUR and TASTE channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं दोस्तों। लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें वीडियो अगर अच्छी लगती हो दोस्तों। आज देखिए दोस्तों, हम बनाने जा रहे हैं रुइया और आलू का भरता, और आज एकदम सिंपल तरीके से बनाएंगे दोस्तों, जिससे सब लोग बना सकें और नॉर्मल मतलब हर घर में बन सके रुइया और आलू का भरता, उस हिसाब से मैं बना रहा हूँ। आप भी ये ट्रिक देखिए और आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी ये ट्रिक और आप कैसे घर पे भरता बनाते हैं आलू और रुइया का। चलिए अब हम देखते हैं क्या-क्या हम तैयारी कर लिए हैं भरता बनाने के लिए, और आइए अब हम बताते हैं एक एक करके। ये देखिए दोस्तों, आलू और रुइया को मैंने अच्छे से बॉईल कर लिया है। अब हम इसको छीलेंगे और चलिए अब हम छील लेते हैं। और ये देखिए दोस्तों, हम छील लिए हैं। और आइए अब हम चटनी बता देते हैं क्या डालेंगे। इसमें हरी मिर्ची, हरी धनिया और लहसुन और सूखी मिर्ची, सूखी धनिया और नमक हमने पीसा है। और चलिए अब हम ये कुटना का जो मुग्दा होता है ना दोस्तों, उससे हम कूचेंगे भरते को और अच्छे से कूचेंगे पूरे भरते को, और इसी से पूरा बनाएंगे हम भरता। और दोस्तों सबसे मुख्य चीज़ है कि आपके हाथ इससे ख़राब नहीं होंगे, मतलब जल मिर्ची यूज़ नहीं करना पड़ेगा और बड़े आराम से इससे भरता बन जाएगा। और बहुत लोगों को जैसे प्रॉब्लम होती, मिर्ची हाथ में लग जाती है, जलने लगता है, तो वो चीज़ से बच जाएगा इंसान। तो ये आप इस्तेमाल करिएगा दोस्तों। और चलिए अब हम मिर्ची पेस्ट पूरा ऐड कर देते हैं। और मैं ज़रा सा नमक पेस्ट में मिलाया था और ज़रा सा नमक ऊपर से डालूंगा। आप चाहे तो चटनी में पहले ही नमक बराबर रखिए। और चलिए अब हम फिर से मिला लेते हैं। इससे बड़े नॉर्मल तरीके से दोस्तों बन जाता है भरता, ज़्यादा मतलब ज़्यादा महीन भी नहीं होता है, और चाहे तो आप ज़्यादा महीन भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन एकदम नॉर्मल और जैसा आपको भरता चाहिए वैसा बन जाएगा। और एकदम सिंपल बना रहा हूँ दोस्तों, सबके घर पे बन जाएगा ये। और सभी के पास नॉर्मल चीज़ें रहती हैं, आलू रुइया सभी के पास रहता है, धनिया मिर्ची भी सबके पास रहता है। इस आज एकदम सिंपल ट्रिक बता रहा हूँ जो कि सभी के घर में बन जाए और एकदम सिंपल है दोस्तों। और ये देखिए एकदम रेडी हो रहा है। लास्ट में हम आराम आराम से करेंगे।
आप भी बनाइए दोस्तों और कमेंट करके ज़रूर मुझे बताइए आप घर पे कैसे बनाते हैं और क्या-क्या यूज़ करते हैं, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। भरता अच्छे से पिस गया है दोस्तों, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं दोस्तों, और भी अच्छी वीडियो में लेके आता रहूँगा। कंप्लीट हो गया दोस्तों।